नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel Samarpan the learning point में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक सितंबर से लेकर सात सितंबर तक के CRENT AFFAIRS का क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, आजकल CURRENT AFFAIRS सारे एग्जाम का एक महत्वपूर्ण टॉपिक बन चुका है, इसलिए हमारा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखने का प्रयास करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number first, Oleksiy Honcharuk को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया? तो ओलेक्सी होंचरुक को यूक्रेन का प्रधानमंत्री चुना गया है। यूक्रेन की राजधानी कीव है। यहाँ की मुद्रा रिविन्या है और राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की हैं। लाइफलाइन एक्सप्रेस का उद्घाटन कहाँ से किया गया? मुंबई से लाइफलाइन एक्सप्रेस का उद्घाटन किया गया है। पीएमओ के विशेष कार्य अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पीके सिन्हा को पीएमओ के विशेष कार्य अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। किसने अंगीकार अभियान शुरू किया है? हरदीप सिंह पुरी ने अंगीकार अभियान शुरू किया है। हरदीप सिंह पुरी हमारे केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्री हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन 2019 की मेजबानी कौन करेगा? तो ये भारत अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन 2019 की मेजबानी करेगा। ला अल्ट्रा द हाई मैराथन को पूरा करने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो ये आशीष काशोरकर बने हैं।
भगत सिंह कोश्यारी को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो भगत सिंह कोश्यारी को महाराष्ट्र का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। यहाँ के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हैं तथा राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हो चुके हैं। कहाँ देश का सबसे ऊँचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है? तो मनाली में देश का सबसे ऊँचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है। बीएसएफ के पच्चीसवें महानिदेशक कौन बने हैं? तो विवेक कुमार जौहरी बीएसएफ के पच्चीसवें महानिदेशक बन चुके हैं। किस देश ने अपनी राजधानी को पूर्वी कालीमंतन में स्थानांतरित किया है? तो ये इंडोनेशिया ने किया है। इंडोनेशिया के पहले की राजधानी जकार्ता थी, परंतु अब इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी को पूर्वी कालीमंतन बना चुका है। इंडोनेशिया की मुद्रा रुपया है। यहाँ के राष्ट्रपति जोको विडोडो हैं। A short history of Indian railway नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो Rajendra V Aklekar a short history of Indian railway के पुस्तक के लेखक हैं। भारत का पहला कचरा कैफे कहाँ खोला जाएगा? तो ये छत्तीसगढ़ में खोला जाएगा। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। यहाँ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं तथा राज्यपाल अनुसुईया उइके हैं। विश्व कौशल प्रतियोगिता में पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये श्वेता रत्नपुरा, जो विश्व कौशल प्रतियोगिता में पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी हैं। केवीआईसी ने व्यर्थ मिट्टी के बर्तनों को पुनः उपयोग हेतु टेराकोटा ग्राइंडर कहाँ लॉन्च किया है? तो ये वाराणसी में लॉन्च किया गया है। नमस्ते पैसिफिक कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये नई दिल्ली में नमस्ते पैसिफिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो नरेंद्र मोदी को ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा।
ए डब्ल्यू ई बी के अध्यक्ष के रूप में किसे कार्यभार संभाला है? तो सुनील अरोड़ा ने ए डब्ल्यू ई बी के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है। किस देश की सेना ने माउंट लियो परगिल पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है? तो ये भारत की सेना ने माउंट लियो पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है। ईएसआईसी ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो ईएसआईसी ने एसबीआई बैंक के साथ समझौता किया है। एसबीआई एसबीआई की स्थापना एक जुलाई 1955 ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है। इसके चेयरमैन रजनीश कुमार हैं तथा ईएसआईसी की स्थापना 24 फरवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है तथा इसके सेक्रेटरी जनरल राजकुमार हैं। किसे Leap of Peace of Saint Francis पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मोहम्मद यूनुस को Leap of Peace of Saint Francis पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन और साइबर फॉरेंसिक पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये नई दिल्ली में साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन और साइबर फॉरेंसिक पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है। जयदीप को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका में जयदीप सरकार को भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी तीन है, केप टाउन, प्रिटोरिया और ब्लोमफोंटेन। केप टाउन इसकी विधायकीय राजधानी है, प्रिटोरिया इसकी कार्यपालिका राजधानी है और ब्लोमफोंटेन इसकी न्यायपालिका राजधानी है। दक्षिणी अफ्रीका की मुद्रा रैंड है। यहाँ के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा हैं।
सीबीएसई ने एआई अधिगम के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो ये माइक्रोसॉफ्ट के साथ सीबीएसई ने एआई अधिगम के लिए साझेदारी की है। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। इसका मुख्यालय रेडमंड, वाशिंगटन में है और इसके सीईओ सत्या नडेला हैं। किस राज्य ने आपदा प्रबंधन में आईटी एक्सीलेंस पुरस्कार जीता है? तो ये ओडिशा ने आपदा में आईटी एक्सीलेंस पुरस्कार जीता है। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। यहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। यहाँ के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। मोबाइल साइंस म्यूजियम बसों का शुभारंभ किसने किया है? तो ये प्रहलाद सिंह पटेल ने मोबाइल साइंस म्यूजियम बसों का शुभारंभ किया है। प्रहलाद सिंह पटेल वर्तमान में केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें तथा अगर वीडियो में कुछ कमी हो तो उसे सुधार करने के लिए कमेंट करें। और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वे प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और जो लोग वीडियो को डिसलाइक करते हैं वो डिसलाइक करने का वजह भी बता दें। धन्यवाद।